बाहु बली आज तक की भारत में बनी सबसे महंगी फिल्म है SS राजमाउली की इस फिल्म ने बॉक्स ओफिस पे एक हजार करोड रूपए की कमाई रिलीस होने के पहले दस दिन में ही कर ली थी ये पहली ऐसी फिल्म थी जिसे नाशनल फिल्म का टाइटल दिया गया नमश्कार आज हम आपके लिए एक बहुत ही हट के वीडियो लेकर आए हम बात करेंगे कि क्यों बाहु बली एक कस्टमर एक्सपीजिंस को लेकर अपनी अलग सोच और अपनी डिजिटल मार्केटिंग की स्ट्राटेजीज के लिए जानी जाती है इस फिल्म की मार्केटिंग टीम ने दुनिया की कोई मार्केटिंग टाक्टिक को नहीं छोड़ा अलग कंपनियों से स्ट्रेटीजिक पार्टनर्शिप से लेके ओनलाइन गेम, टीवी शो और अमेजान प्राइम पे बाहु बली की एनिमेटिड सीरीज सब बनाए करती रही और उनकी ये मेहनत सफल रही हर घर में बाहु बली टू देखने को लेकर बहुत उत्सुकता यानि एकसाइटमेंट थी अरका कनेक्ट की मार्केटिंग टीम ने काफी ओनलाइन और ओफलाइन कैमपेण चलाए उन्होंने कॉलेज इवेंट और कॉमिक कॉन जैसे बड़े पैमाने पे भी रेगिलर पबिसिटी की आईए अब ज़रा देखते और समझते हैं कि हम अपने बिजनिस के लिए बाहु बली की मार्केटिंग टीम से क्या सीख सकते हैं लेसल नमबर वान कुछ हटके करो अब अगर वही सब करोगे जो आपके कंपेटिटर कर रहे हैं तो आप अपने आपको अलग कैसे दिखाओगे राजमावली ने एक अलग ही दुनिया बनाई है आज तक जो भी पौराने कथाएं रीक्रियेट की जाती हैं वो बहुत चोटे स्केल पे होती थी पर राजमावली ने एक ऐसी ही कहानी को बड़े स्केल पे ऐसे अध्भुत तरीके से बनाया कि कोई और फिल्म उसका मुकाबला नहीं कर सकती लेस्न नमबर टू कस्टमर एक्सपीरियंस ग्राहक को क्या चाहिए, क्वालिटी और धमाकेदार कॉंटेंट इन्होंने वाइरल मार्केटिंग और एंगेजमेंट तकनीकी का व्यवस्तित रूप से सहारा लिया उन्होंने ब्राण्ड रिकॉल को मानो जैसे अमर कर दिया प्रभावशाली फोटो और हैश्टाग के इस्तमाल करते हुए उन्होंने ट्विटर और इंस्टग्राम जैसे प्लाटपरम पर अपना बोल बला कर लिया अगर आप एक बिजनिस लीडर हैं तो आपको भी अपने ग्राहकों के लिए कुछ नए और अलग एक्सपीरियन्स तयार करने होगे ताकि लोग आपको आपके एक कंपेटिटर के उपर चूज करें जो चीज आम होती है वो लोगों को याद नहीं रहती पर जब कुछ हटके होता है जो उन्होंने पहले कभी नहीं देखा तो लोग उसे भूले नहीं भूलते हैं अगर अभी तक आपको ये वीडियो पसंद आया तो हमारा चैनल सब्सक्राइब कर दो खाता बुक के साथ अब बिजनिस करना होगा आसान लेसन नमबर त्री ओनलाइन और ओफलाइन प्लाटपॉम्स का सही मिक्स चुनना सही ओफलाइन और ओनलाइन चैनल चुनने की वज़े से ये मूवी एक मिसाल बन गई यही नहीं बाहु बली का पचास हजार स्क्वेर फीट से ज्यादा के पोस्टर ने Guinness Book of World Records और Limka Book of World Records में भी अपनी जगा बना ली करीब पांच साल तक लोगों के दिमाग में बाहु बली चल रही थी क्योंकि उनकी मार्केटिंग टीम ने कोई ऐसी जगा नहीं छोड़ी थी जहां बाहु बली नहीं था YouTube, Graphic Novels, Animated Web Series, Interactive Quiz और Official Merchandise जैसे टी-शिर्ट, मग्स, इत्यादी Lesson No.4 आपसी लाग यानी बेनिफिट के लिए पार्टनर्शिप बाहु बली की टीम ने आईनॉक्स के साथ पार्टनर्शिप करी थी जब बाहु बली 1 रिलीस हुई थी और बाकी थीटर्स को भी रिलीस करनी पड़ी थी आप भी ऐसे अपनी इंडस्ट्री के हिसाब से मार्केट लीडर से पार्टनर्शिप करके बाकियों का हाथ पोर्स कर सकते हैं बाहु बली 1 से पैसा कमाना उनका मोटिव नहीं था उनका मोटिव था बाहु बली 2 के लिए हाइप बनाना जैसे कि कटपाने बाहु बली को क्यों मारा इस अधूरे सवाल के जवाब के लिए दुनिया 2 साल तक उच्सुक रहे आप भी अपने प्रॉड़ाप्ट या सर्विस के इर्दगेद एक mystery factor create कर सकते हैं पर ये निर्भर करता है कि आपकी industry और target audience क्या है अगर आपका marketing campaign high quality नहीं दिखा पा रहा तो लोग आपके प्रॉड़ाप्ट या सर्विस पे कैसे भरोसा करें movies के case में खास कर कोई नहीं समझ पाया है आज तक कि भाई एक इनसान को movie देखने के लिए क्या convince करता है ट्रेलर, actor, director, story, क्या सब actor और director फिल्म की shooting के immediately बाद promotion में लग जाते हैं जो की 50-50 chance देता है success का बाहुवली की video quality, graphic quality आज तक कि किसी भी और movie से बहतर थी हर चीज़ पर 200% focus दिया गया था अगर आपका product या service फुल quality देता है तो आपकी demand अपने आप बढ़ेगी पर आपके campaign को वो audience तक पहुँचाना होगा Lesson No.6 अपने पैसे को समझदारी से इस्तमाल करें ज्यानतार film का budget आक्टर की fees पे चला जाता है पर बाहुबली के बनाने वालों ने बहुत smart काम किया अपने साड़े चार सो करोड के budget को पूरी film पे focus किया प्रभास एक monthly salary के लिए मान गये थे जिसे काफी budget बच गया और production के लिए इस्तमाल किया गया अगर आप फालतू खर्चे कम करके product quality और user experience पे focus करेंगे तो long term में वो आपको काफी फायदा देगा Lesson No.7 Brand की कहानी में दम होना चाहिए बाहुबली इसलिए भी successful हुई थी क्योंकि उन्होंने एक area या भाशा पे focus नहीं किया बाहुबली का एक universal appeal था और इसलिए चाहे वो मल्यालम में डब हो, English में या Hindi में दुनिया भर के लोगों ने उसे enjoy किया आपके brand की कहानी को लोगों से जुड़ना होगा जो लोगों को पसंद हैं जिसमें वो मानते हैं या फिर जो आपको पता है कि वो आसानी से समझ पाएंगे उन चीजों पर focus करना होगा क्या कमाल का सुफर रहा है बाहुबली का आप भी अपनी brand के लिए एक धमाकेदार सफर की तयारी कीजिए तो इसी के साथ दोस्तों मैं आपसे हाथ जोड़कर विदा लेती हूँ उमीद करती हूँ आपको ये विडियो पसंद आया होगा अगर आप जानना चाते हैं कि हमें रॉकेट सिंग फिल्म से क्या सीखने को मिलता है तो स्क्रीन पे दिख रहे आई बटन को क्लिक कीजिए और कमेंस में बताईए कि आप अगले विडियो में क्या देखना पसंद करोगे नमस्कार